नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे कर्क राशि का सितंबर 2019 का राशिफल। सबसे पहले हम जानें कि कर्क राशि का ग्रह गोचर क्या है। वहाँ का जो आरंभ होगा तो सिंह राशि में सूर्य व मंगल विद्यमान होंगे, जिनके साथ बुध व शुक्र भी होंगे। आगे चलकर 9 व 10 सितंबर के आसपास बुध व शुक्र जो है कन्या राशि में प्रवेश कर जाएँगे। 17 सितंबर के बाद सूर्य भी कन्या राशि में प्रवेश कर जाएँगे और 22 सितंबर के बाद मंगल प्रवेश करेंगे। वृश्चिक राशि में देवगुरु बृहस्पति विराजमान है। धनु राशि में शनि महाराज विद्यमान है, जिनकी केतु के साथ युति है, और राहु विराजमान है मिथुन राशि में। ये तो है कर्क राशि वालों का ग्रह गोचर। आइए हम देखते हैं कि कर्क राशि वालों के लिए सितंबर का माह क्या लेके आया है। मेरा ये जो राशिफल है वो आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। ये एक सिंपल जो है गोचर फल है। आप इसको पूर्णतः प्रिडिक्शन ना माने, प्रिडिक्शन के लिए आपकी कुंडली का अध्ययन किया जाना जरूरी है। आइए हम देखें कि कर्क राशि के लिए क्या समय निकल कर आया है। तो हम ये देखते हैं कि ग्रहों की जो स्थिति बताती है द्वितीय भाव में सूर्य व मंगल की होती, तो कर्क राशि के लिए काम का बड़ा उत्तम समय निकल आया है। विशेषकर ऐसे लोग जो नौकरी की तलाश में थे, कंपटीशन की तैयारी कर रहे थे, जो जॉब बदलना चाहते थे, उनके लिए बड़ा महत्वपूर्ण समय है। ये समय ऐसा है कि आप जॉब बदलने के बारे में विचार कर सकते हैं। आप नौकरी के लिए प्रयास करें। अगर आज समय आपका कोई इंटरव्यू होता है या आपकी परीक्षा होती है तो उसमें आपका जो परफॉर्मेंस है वो बहुत शानदार रहेगी, क्योंकि द्वितीय सूर्य की दशमेश मंगल के संग युति हुई है और आगे चल के वो दशमेश मंगल 22 सितंबर के बाद अपने ही दशम भाव को दृष्टि देगा, जो बहुत नौकरी का बड़ा उत्तम योग लगता है। अगर इस गोचर में आपका कोई इंटरव्यू वगैरह हुआ, आपने कोई कंपटीशन का पेपर दिया या जॉब बदली, तो वो आपका आगे बढ़ने का समय है, ग्रो करने का बहुत शानदार समय है। यही बात हम नौकरी पेशा वर्ग के लिए कहेंगे और यही बात हम व्यापार के से जुड़े लोगों के लिए कहेंगे कि कर्क राशि वालों का ये बड़ा उत्तम समय निकल कर आया है। दूसरी महत्वपूर्ण बात आती है धन के संबंध में। कुंडली में धनेश सूर्य पहले तो स्वराशि के होंगे, बाद में धनेश सूर्य की लाभेश शुक्र के संग युति हो जाएगी, जो धन के लिए बड़ा उत्तम योग है। ये इस बात का संकेत है कि जो लोग जॉब इस कारण बदलना चाहते थे कि उनको पैसे की, अधिक पैसे की जॉब चाहिए थी, तो उनके लिए भी संकेत है कि हो सकता है उनको अधिक पैसे की जॉब की ऑफर आ जाए। जो व्यापार में निवेश करना चाहते थे उनके लिए उत्तम संकेत है कि वो अपना व्यापार में निवेश कर सकते हैं। जो अपने ऋणों वगैरह का चुकारा चाहते थे, वो अपनी थोड़ी सी जिम्मेदारी कम करना चाहते थे, तो उनके लिए धन की व्यवस्था हो जाएगी। आपका पैसा कहीं रुका हुआ था, वो धन भी आपके पास आ सकता है। एक कर्क राशि के लिए बड़ा अद्भुत बात निकल कर आई है कि शुक्र व बुध का नीच भंग राजयोग 10 सितंबर से बन रहा है आपके तीसरे भाव में। तीसरा भाव होता है हमारा पराक्रम का, संचार का, लेखन का, पत्रकारिता का, लोगों से कनेक्टिविटी का, यात्राओं का, ऑनलाइन काम का, कंप्यूटर नेटवर्क का, संचार के साधनों का। तो इसलिए अगर ऐसे लोग जो इस तरह की फील्ड से जुड़े हुए हैं जिनका ऑनलाइन बिजनेस है, टूर एंड ट्रेवल्स का काम है, टूरिज्म का काम है, जो बड़े हैंडीक्राफ्ट्स वगैरह का काम करते हैं, बड़े बड़े उनके शोरूम हैं, बुटीक हैं, जो अभिनय के क्षेत्र में हैं, फिल्म कला के क्षेत्र में हैं, रंगमंच के क्षेत्र में हैं, पत्रकारिता में हैं, मीडिया में हैं, चैनल हैं, तो उनका काम का एक ग्रो करने का समय आ रहा है। क्योंकि शुक्र जिस राशि में नीच का हुआ है उसी राशि कन्या में बुध जो है उच्च का विराजमान है। तो तीसरे भाव में नीच नीच भंग राजयोग बनना और ठीक भाग्य भाव से सातवें भाव में बनना भाग्य के लिए उत्तम संकेत है। और देखिए भाग्य भाव पर तो ऑलरेडी भाग्येश गुरु की दृष्टि है, भाग्येश गुरु लगन को भी देख रहे हैं, भाग्य भाव को भी देख रहे हैं, और उसी भाग्य भाव को मीन राशि को बुध व शुक्र भी देख रहे हैं, जिसमें शुक्र अपनी उच्च राशि को देख रहे हैं। तो बड़ा अद्भुत योग बन के आया है कर्क राशि वालों के लिए भाग्योदय का, एक नीच भंग का राजयोग कि अगर आप किसी ऐसी फील्ड में हैं जिसमें लोगों से कनेक्टिविटी की जरूरत पड़ती है, आपको अपने लोगों को अपने सामने आप रचनात्मक रूप से आते हैं, तो वो फील्ड आपके लिए बहुत शानदार निकल कर आई है। साथ ही यह समय ऐसा है कि कर्क राशि के जातक जितनी भी यात्राएं करेंगे उनको यात्राओं का पूरा लाभ मिलेगा। हम बात करें कोर्ट केसेस के लिए, मंगल और सूर्य की पोजीशन इस बात का संकेत दे रही है कि अगर आपकी सितंबर माह में डेट आती है तो वो आपके लिए पॉजिटिव होगी। विद्यार्थी मन का विद्यार्थी वर्ग का मन पढ़ाई में लगेगा, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति खुद पंचम माह में विद्यमान है और पंचमेश मंगल की माह के आरंभ में 22 सितंबर तक पंचमेश मंगल की अपने ही भाव पे दृष्टि इस बात का संकेत दे रही है कि विद्यार्थी वर्ग की कंसंट्रेशन पावर बढ़ेगी, उनकी सोच बढ़ेगी और वो अधिक जुझारूपन से अपना कार्य करेंगे। प्रेम संबंधों के लिए भी संबंध उत्तम है, क्योंकि लग्नेश और पंचमेश की युति प्रेम संबंधों के लिए बड़ा शुभ संकेत है। आपस में समझदारी बढ़ेगी, एक दूसरे से सोच नजदीक आएगी और आप एक दूसरे को समझेंगे। 18 सितंबर को सप्तमेश शनि जो है वो जो वक्री चल रहे थे वो मार्गी हो जाएंगे। सप्तमेश शनि का मार्गी होना वैवाहिक जीवन के लिए बड़ा शुभ संकेत है, क्योंकि सप्तमेश जो वक्री चल रहे थे तो वैवाहिक जीवन में थोड़ी सी प्रॉब्लम चल रही थी, पति पत्नी में कुछ गलतफहमी वगैरह चाहिए थी, क्योंकि शनि क्या है, एक विलंब करने वाला ग्रह है और जब विलंब करने वाला ग्रह वक्री हो जाता है तो काम में और विलंब हो जाता है। लेकिन अब वो ग्रह जब मार्गी हो जाएगा तो काम में थोड़ी सी तेजी अपने आप ऑटोमेटिकली आ जाएगी। दो तीन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखें कर्क राशि के जातक, क्योंकि मंगल जो है आपके दूसरे भाव में विराजमान रहेंगे और उसके बाद आपके तीसरे भाव में विराजमान रहेंगे। मंगल दूसरे भाव में विराजमान रह के आपकी वाणी की कटुता बढ़ाएंगे, आपकी बात किसी को बुरी लग सकती है, आप में क्रोध की मात्रा बढ़ेगी, आप किसी कारणवश जल्दी से उत्तेजित हो सकते हैं। दूसरा, आप जब भी वाहन चलाएं सावधानी से चलाएं, कोई ना कोई अचानक दुर्घटना की स्थिति बन सकती है। क्रोध की मात्रा पर नियंत्रण रखें। तो इस प्रकार हमने देखा कि कर्क राशि के लिए सितंबर माह काफ़ी कुछ लेके आया है। काम के लिए बड़ी उत्तम स्थिति बनी हुई है। अगर आप काम के लिए किसी जॉब के लिए ट्राई कर रहे थे, जॉब बदलना चाहते थे, कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, तो लग के तैयारी करिए, मेन ग्रह द्वितीयेश और दशमेश जो आपको नौकरी दिला सकते हैं, बहुत उत्तम पोजीशन में चल रहे हैं और आपको अच्छे नौकरी मिल सकती है। जो सैलरी पे थे, उस सैलरी से अधिक नौकरी में जा सकते हैं। भाग्य गुरु का आपको साथ मिला हुआ है, धन के लिए उत्तम स्थिति है, व्यापार में आगे बढ़ सकते हैं। विशेषकर आपका एक्सपोर्ट इंपोर्ट का व्यापार है, ऑनलाइन काम का व्यापार है, टूरिज्म का व्यापार है, टूर एंड ट्रेवल्स का व्यापार है, प्रिंटिंग का व्यापार है, पब्लिशिंग का व्यापार है, तो इस व्यापार के लिए बड़ा उद्भुत योग बन के आया है। नीच भंग राजयोग गुरु व बुध का, शुक्र व बुध का नीच भंग राजयोग जो बना है वो कन्या राशि में विराजमान हुआ है, जो आपके तीसरे भाव में बैठकर आपके भाग्य भाव को देख रही है। इस प्रकार हमने देखा कि कन्या राशि, कर्क राशि के जातकों के लिए काफ़ी अद्भुत समय निकल कर आया है। अब हम देखते हैं कि कर्क राशि के जातकों के लिए शुभ तिथियां कौन सी हैं। ये शुभ तिथियों का निर्धारण मैंने तब किया है जब चंद्रमा आपका पॉजिटिव होगा। चंद्रमा या तो आपका पहले भाव का हो, कर्क का होगा, कन्या का होगा, धनु का होगा, मकर का होगा, मेष या वृषभ का चंद्रमा आपके लिए लाभकारी होगा। ये आप शुभ तिथियां नोट करिए। एक व दो सितंबर, सात व आठ सितंबर, नौ व दस सितंबर, ग्यारह व सत्रह सितंबर, अठारह व उन्नीस सितंबर, बीस व इक्कीस सितंबर, चौबीस व पच्चीस सितंबर व अट्ठाईस सितंबर व शुभ तिथियां हैं। अगर आप इस दिन किसी महत्वपूर्ण कार्य का प्लान करते हैं तो उस कार्य में आपको सफलता की संभावना बढ़ जाएगी। इसके साथ ही कुछ अशुभ तिथियां भी हैं। जब चंद्रमा या तो आपके चौथे घर का होगा या आठवें या बारहवें, यानी चंद्रमा या तो तुला का होगा, कुंभ में होगा या मिथुन में होगा, वो चंद्रमा आपके लिए नेगेटिव है। उस दिन किसी महत्वपूर्ण कार्य का विचार ना करें, निर्णयों को टालें, वाहन सावधानी से चलाएं, हेल्थ का ध्यान रखें। वो अशुभ तिथियां हैं तीन व चार सितंबर, बारह व तेरह सितंबर, बाईस व तेईस सितंबर, उनतीस व तीस सितंबर। इसके साथ दर्शकों हमने देखा कि कर्क राशि के लिए अद्भुत समय है, जॉब के लिए अच्छा समय निकल कर आया है, धन का उत्तम संकेत है। व्यापार से जुड़े लोग, विशेषकर जिनका व्यापार खूब एक्सपोर्ट इंपोर्ट का व्यापार है, जिसमें व्यापार में गति ज़्यादा है, जो एक एक जगह बैठ के के अलावा घूम फिर के व्यापार किया जाता है, जो कुछ मार्केटिंग वगैरह के क्षेत्र में है, एमबीए वगैरह के क्षेत्र में है, उनके लिए बड़ा अद्भुत समय निकल कर आया है। और सब चीज़ों के लिए ग्रहों की स्थिति काफ़ी पॉजिटिव बनी हुई है। इसके साथ ही दर्शकों, अगर आप मुझसे कुछ प्रश्न पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी डेट ऑफ बर्थ, टाइम और प्लेस दे सकते हैं और मुझसे प्रश्न पूछ सकते हैं। इसके साथ ही दर्शकों, अपना वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।